ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे विशेश कारक्रम में इसका नाम है सितारों की माया दो हजार चौदा अब आखिर की चार राश्यों के बारे में हम गुरुजी से चानना चाहेंगे धनू, मकर, कुम और मीर अगर आपने ब्रिस्पति को नीच किया तो यह साल आपका बहुत खराब चले जाएगा और ब्रिस्पति को उच करना है तो इसकी निशानी यह होगी अगर ब्रिस्पति नीच जा रहा है तो सिर के बाल उड़ने शुरू हो जाएगे और पिता के स्वास्त में प्रिशानी आनी शुरू हो जाएगे अब आप क्या करें फॉरण डिस्पती कुछ करें केसर का तिलक लगाएं पीपल पर जल चड़ाएं पिता की सेवा करना शुरू करें और पीले कपड़े में चरे की डाल और केसर, हल्दी और गीता की पुस्तक रखके ब्रामन को दें तो आपका ये धनु राशी के लोगों को बहुत लाब राहू, केतु और गुरू की शांती करा ले तो धनु राशी के जो लोग है उनको बहुत लाब आना शुरू हो सकता है। उसके बाद आते हैं मकर है, क्या कहते हैं मकर का मतलब है शनी ये दस्वी राशी देखिए दस्वी राशी का मतलब शनी और शनी मकर और कुब दोनों के लिए अगर शनी घराब है तो आपको जो शनी के कारक है शनी जिस जिस का कारक है उन उन चीजों में नुक्सान होगा और उच्छ कर रहा है तो तवा, चिप्टा, अंगी ठी किसी सादू को दान कर दे और इसके इलावा एक लोहे के पात्र में जरसो का तेल या तेल का तेल डाल कर उसमें अपनी शकल देखकर और शरीवार को रात को नौ बजे के बाद पीपल पर रखकर उसकी जोद बनाके जला दे इसके इलावा चीटियों को काला तिल और चावल पीसका डाल दे उसमें मीठा डाल दे फिर नारियल के गोले में खोया घी और बूरा भर कर उसके उपर छेट करके बंद करके चीटियों के घरों के पास गाड़ दे उपर बड़ा पत्थर रख दे ताकि कुत्ते उसको करें गुरू की राहू की केतु की और साथ में अब गाये की पूजा करें तो मकर और कुम्ब वालों को बहुत लाव आना शुरू हो जाएगा उसके बाद हमारी पास बारवी राशी बचती है मीन मीन का मतलब है ब्रिस्पती ठीक मैंने अभी थोड़ी दे पहले बताया के जल से माते पर टीका लगाएं केसर खाएं और केसर का तिलग लगाकर और बाकी केसर का जो तिलग के समय बचता है उसको अपनी नाभी में लगाना शुरू करें इसके इलावर राहू की शान्ती कराएं और शिव की पूजा कराएं तो आपको मीन राशी वालों को ये साल बहुत अच्छा जा सकता है और गुर्जी हम यह जाना चाहेंगे अगर युवाओं की बात करते हैं तो उनके लिए आने वाला वर्ष कैसा है देकिन वर्ष की जो प्राता है धनू लगन वा धनू राशी में है तो वर्ष के आरब में गुरू की सब्तम द्रिष्टी लगन पर स्वध द्रिष्टी वा चंदर पर भी होने से गज केसरी नामक योग बना हुआ है नई साल का सब कहता है कि देश के युवा 2014 में अपनी आकांग्शाओं को पूरा करने में बहुत समर्थ होगे चतुरबाब जनता का उस पर साहस और प्राकरव के कारण मंगल की सब्तम द्रिष्टी है इसलिए युवाँ के लिए नए नए समिकरण बनने की योजना है रोजकार के सीम संभावनाओं के बढ़ने से बिरोजकार युवा लाब पाएंगे और प्रतियोगी जो प्रीक्षाव में भी युवा वर्व चमकदार सफलता से अपने आपको सजा सकते हैं भाग्यों के लिहाद से भी सूर्य भाग्य का स्वामी होकर और वनिग्रह बुद्ध के साथ बनके कारण चंद्रमांक से युथी बना रहा है तो बस युवा वर्व के लिए ये बहुत ही लाबकारी है और वैसे भी अगर मैं ये कुंड़ी जो देख रहा हूं इसमें जो वर्ष का अंका वो स्वामी बुद्ध बुद्ध एक युवा और सुकुमार ग्रह है इसके अनुसार वेपार के रास्ते युवाओं के लिए बहुत खुलेंगे और यवर्ष के लिए शुब होकर उन्निति दायक रहेगा इसलिए युवाओं को बहुत निश्चित होके रहना पड़ेगा जी और मासत एक और कॉलर अबोहर से जुड़ रही है सिम्रंजी है सिम्रंजी आप जो भी सवाल है गुरूजी से पूछ सकते हैं लेकिन अपने टेलेविजन की वॉल्म प्लीज कम रखेगा बताईए बेटे की बारे में कुछना ग्यारा साल का पूरा चुका है सिर्फ मुझे ये बताईए जगडालू हो गया क्या है थोड़ा जगडालू है और इसके इलावा मुझे ये बताईए क्या पढ़ने में या गुसा आने में क्रोध पैदा ज़्यादा करता है जी बहुत ज़्यादा करता है जब गुसा आता तो इसके लिए आप एक काम करें किसी अच्छे डाक्टर से इस वकत इसका होगलोबीन जो है वह दस पॉइंट कुछ होना चाहिए अगर आप चैक कराएं तो पूजा कराएं और इसके हाथ से आप अनुमान जी को बूंदी के लडू चड़ाएं अनुमान जी को सिंदूर चड़वाएं बस यह ठीक होना चुरू हो चाहिए और हम अमीद करते हैं गुरु जी ने जो कुछ बताया वह आप करेंगे तो आपके बेटे को जरूर पायदा ह होगा फिलाल गुरु जी ने तक कीमती समय दिया गुरु जी का तहे दिल से धन्यवाद करना चाहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद गुरु जी आपका तो दर्शकों मैं उम्मीद करते हैं कि आने वाला साल आपके लिए खुश्यां ही लेकर आई इसी मंगल कामना के साथ हम में दीजे अजाज़त नमस्कार